Hello friends, आज मैं आपको 2002 की The Dreamers ये मूवी एक्स्लिमेंट करने वाला हूँ इस मूवी में एक American student perish जाता है और वहाँ पर अजीब से twins से मिलता है ये उसके friends बन जाते हैं पर इन brother और sister का relationship बहुत ही अजीब है इसके बाद क्या होता है यहां हम explanation में जानेंगे कुछ movies होती है जिसमें बाहर जो चल रहा है वही चीज़े characters के अंदर भी conflict करती है उसी तरह के सी ये movie है external चीज़े इनके अंदर की emotional और mindset को represent करती है जैसे movie progress होगी और ending होगी तो यह सब चीज़े मैं आपको समझाओंगा तो चली इसे explain करना start करते है movie start होती है और हमारा main character जिसका नाम है Matthew ये introduce होता है ये Matthew ही है जो हमें सब story सुना रहा है Matthew अपने education complete करने के लिए अमेरिका चोड़ का directly Paris आ जाता है Matthew को movies बहुत ही पसंद आती है इसने बहुत सारी movies देखी है और सब चीज़े इसे movies के बारे में पता है इसे उसके movie के interest की वज़े से ही वो Isabelle और थियो ये दोन twin से मिलता है movie की screening करने के लिए कोई भी restriction नहीं चाहिए इसलिए सब लोग बाहर वेट कर प्रदर्शन कर रहे होते है इसे जगा पर Matthew भी आ चाता है गेट के बास Isabella होती है Matthew जो वहाँ पहुचता है तो उसे हो बात करने लग जाती है उस कहती है कि मैं आसपास तुम्हें हमेशा देखती रहती हूँ पर हमेशा तुम अकेली ही होते हो Matthew भी उसे कहता है कि हो अमेरिका से आया है इसी वज़े से उसके कोई friends नहीं है Isabella अपने ब्रदर थियो से भी Matthew को मिलाती है इसके बारे फिल्म्स के बारे में बात करते है और इन में अच्छी bonding होती है थोड़ी देर में वहाँ पूली स्पोर्च जाते है यसा वहाँ से भाग जाते है देर रात तक अलग-अलग चीज़ों के बारे में बात करते है पैर इसकी बीडिवा स्टीट से जाते होए Matthew को लगता है कि हो बहुत ही fortunate है उसके आच्छे से दो friends बन चुके है Matthew जब घर पहुचता है तो अपनी मदर को लेटर लिखता है वो बहुत ही खुश है कि उसके आफ फ्रेंड्स बन चुके है जब वो सुबा उठता है तो उसे थियो का कॉल आता है थियो उसे आज राट डिनर के लिए घर बुलाता है मैथू शाम में उनके घर पहुचता है जब घर देखता है तो यह बहुत ही बड़ा घर होता है इसावेला फिर मदर को मैथू से मिलवाने के लिए लेकर जाती है मदर को एकस्पेक्टेंड नहीं था कि मैथू डिनर के लिए आने वाला है पर फिर भी वो अट्जस कर लेते है Izabela कहती है कि मैरे फादर सी मिलो उन पर अच्छा इंब्रेशन तुम जमाना Izabela के फादर एक poet होते है इसके बाद जब भी डिनर टेबल पर होते है तो फादर poetry में किस तरा से inspiration आती इसके बारे में बात करे होते है पर इस पर मैंतु का थोड़ा भी धान नहीं होता इस पर उचिर जाते और कहते हैं क्या तुम सोच रहे थे मैंतु कहनी रहा था पर उसे फोर्स करते हैं वो कहता है कि मैं इस लाइटर को देख रहा था कि इस तरह से इस लाइटर में कि तुमारे जनरेशन में भी इस तरह से कंस्ट्रक्ट्ट्व चीज़ों को देखा जा सकता है थियो के पॉलिटिकल ओपेनिन बहुत ही स्ट्रॉंग है और हमेशा उसे सब चीज़े गरत लगती है इस वज़े से फादर उसे ताना मारते है इस वज़े से फादर और उसका थोड़ा सा जगड़ा होता है एक्च्वल में लिजावेल के फादर और मदर यहां नहीं रहते है वो पोईट है तो विजिट करते रहते है इस घर में थियो और इसावेला अकेले ही रहते है रात में फादर इन दोनों के लिए चेक लिखते है और चले जाते है फादर मदर के जाने के बाद मैथ्यू फिर भी यही रुखता है इस अवेला उसे किस करती है और कहती है क्या तुम यही रुखने वाले हो और यह डिसाइड कर लेता है जब थियो और मैथ्यू बात करते हैं तो इनके बातों से हमें पता चलता है कि हमेशा इन दोनों में कंफ्लिक्ट होती है कंफ्लिक्ट है इसका मतलब यह नहीं कि अच्छे फ्रेंड्स नी बन सकते फिर भी इनमें बहुत सारी चीज़े कॉमन हैं आज रात मैंथ्यू यही रुखता है रात में जब और डायलेट में जाता है तो थियो की रूम में जहाग कर देखता है वहाँ पर थियो और इसाबेला और इसाबेला को मैं ऐसे उठाती हूँ मैंत्यू को यह चीज बहुत ही अजीब लगती है इसके बाद इसाबेला मैंत्यू को बात्रूम में बुलाती है मैंत्यू जब ब्रश कर रहा होता है तो उसके पास वो आती है उसकी लिप्स देखती है और कहती है कि बहुत ही ब्यूटिफुल है यहाँ पर थियो मैत्यों से कहता है कि तुम अकेले रहते हो तो हमारे पास आकर रह सकते हो तो अच्छे से फ्रेंड्स बन सकते हैं मैत्यों कहता है क्या तुम दोनों को इससे कोई भी प्रॉल्लम नहीं है इसाबेला कहती है कि एक्चुल में मेरा आइडिया था यहाँ पर इसावेला होती है पर फिर भी थियो बात करने लग जाता है थियो और इसावेला एक दूसरे को अपना ही पार्ट समझते हैं जब इनका बर्थ हुआ था तो एक दूसरे की बॉड़ी से जुड़े हुए थे इसी वज़े से एक दूसरे से वह शर्म नहीं करते हैं जैसा मैथ्यू को लग रहा था कि इन दोनों में कोई फिजिकल रिलेशन्शिप होगी तो ऐसा कोई भी नहीं है यह दोनों अपने माइन में एक दूसरे को अलग-अलग नहीं समझते हैं मैथ्यू भी इनके साथ रहने के लिए मान जाता है और शिफ्ट कर देता है एक दिन जब यह हैंग आउट कर रहे होते हैं तब इनका एक गेम होता है इसमें मुवी का डायलोग को ही बोलता है और मुवी का नेम गेस करना आता है अगर कोई गेस नहीं कर पाया तो उन्हें एक डेर करनी होती है एक पुरानी मुवी में उस मुवी के कैरेक्टर्स आर्ट म्यूजियम से भागते भागते बाहर निकल गए थे यह उन्होंने बहुत ही कम वक्त में किया था अभी इन्हें भी आइडे आती है कि उन्हें भी यह करना चाहिए मैं तो डर रहा होता है अगर हो पकड़ा गया तो फिर से उसे अमेरिका जाना पड़ेगा यह दोनों उसे मना लेते है और यह करकर भी आते है एसी अजीब हो गरीब लाइफस्टाइल जी कर यह सब खुश है गर में थियो और इजाबेला इन दोनों में जो भी रिलेशन्शिप है इसे मैं तो ज़रा अनकमफटेबल है इसे समझ में नहाता कि यह चलता क्या है एक दिन वो थियो को बाहर लेकर आता है और थियो से पूशता भी है कि ऐसा कैसे तुम रह सकते हो थियो से सब को समझाता है कि किस तरह से वो जुड़े होए थे और अपने माइन के लेवल में वो एक दूसरे को कभी भी अलग-अलग नहीं समझते है एक दिन फिर से यह सब हैंग आउट कर रहे है और गेम खेलते है इस बार थियो एक मूवी का सीन करकर दिखाता है और मैथ्यो और इसबेला इसे पहचान नहीं पाते है थियो इन दोनों को डेर देता है कि उसके सामने इन दोनों को इंटिमेट होना है मैथ्यो यह सुनकर डर जाता है वो खहता है कि प्लीज मुझे इस सब में इनवाल मत करो मैथ्यो के सामने इसबेला अपने कबड़े उतारती है मैथ्यो यह सब करना नहीं चाहता है तो तुम और थियो इस तरह से क्यों हो इजबेला केती है कि बच्पन से हम दोने एक दूसरे से प्यार करते हैं मैथ्यो कहता है कि यह सब चीज़े अगर तुम्हेरे फादर को पता चल गई तो तुम क्या करोगी इजबेला केती है कि मैं अपनी जान दे दूंगी एक दिन थियो और मैथ्यो एक दूसरे से बात करते हैं तो मैथ्यो कहता है कि तुम दोनों एक दूसरे से बहुत ही करीब हो पर फिर भी तुम दोनों ने मुझे अपना हिस्सा बना लिया है थियो मैथ्यो को कहता है कि तुम मुझे पसन हो पर कभी भी यह मत बोलना कि तुम हमारा पार्ट तुम हमारे फ्रेंड हो बर फिर भी हमेशा से हम दोनों ही थे और हम ही रहेंगे ये मैथ्यू के लिए अजीब है और फिर भी विए इसे जाने देता है ठीयो और इसावेला बहुती लाइफस्टाइल जीते हैं बहुत ही गौसली वाइन पीते अलग अलग चीजे करते इसे वज़े से उन्हें बहुत सारे पैसे लगते है उनके फादर उनके लिए जो पैसे छोड़ कर जाते है वो अब खतम हो चुके है उनके पास घर में कुछ वो खा सके इसके पर सही से पैसे नहीं है यह तीनों अब थोड़ा थोड़ा काम करते हैं और घर चलाते हैं मैथ्यो और इजावेला में जो रिलेशन्शिप अब हो रही है इसे देखकर थियो अब जरा जेलस है एक दिन जब वो अपने कॉलेश में होता है तो वह एक लड़की उसे बात करने लग चाती है यह दोनों अपडेक्ट पर जाने वाले हैं एक दिन यह सब बात्रूम में और सब मिलकर नहा रहे हैं थियो और मैथ्यो बात करते अमेरिकन सोलजर वियंदाब में वार कर रहे हैं यह थियो को सही नहीं लगता थियो सब अमेरिकन को इसके लिए ब्लेम करता है मैथ्यो कहता है कि इस तरह से नहीं है हमें force किया जाता है President ने order दिया और कोई यंग्स्टर अगर water के लिए नहीं जा रहा तो उसे jail में डाल सकते है इसलिए Matthew आज से भाग कर Paris में education ले रहा होता है यह हमार time period जो चल रहा है यह 1960s का है Matthew कहता है कि मैं violence पर believe नहीं करता अगर reward करना ही है तो वो शान्दी से करना चाहिए इस पर भी यह दोने disagree करते है Isabella इनकी बात रोग लीती है Isabella Matthew से कहते है क्या तुम हम दोनों से pair करते हो इसका कोई prove दे सकते हो Matthew कहता है कि कैसे मुझे prove देना है Isabella उठती है और razor राती है Thio और Isabella यह दोनों मिलकर उसके pubic hairs काटना चाहते है Matthew इन दोनों पर बहुत ही चिड़ जाता है वो कहता है कि तुम यह सब जो करे हो यह सब गलत है तुम हमेशा बच्चों की तरह ही सब को चीज़े करते हो तुमें कभी ना कभी तो grew होना ही पड़ेगा वो अब Isabella को चीड़ कर कहता है कि तुमें तो कोई भी चीज़े पता नहीं है तुमारा कभी भी boyfriend नहीं था तो इसी वाज़े से तुम कभी date पर नहीं कई हो Thio तुमें जो भी सब कहता है यही तुम करती हो Matthew इन दोनों घर पर आते तो Thio एक लड़की के साथ होता है Thio और वो लड़की intimate होते है तो इसके आवाज रिजावे लगवाते है यह आवाज सुनकर वो disturb हो जाती है जेलस मैंसुस करती है और बहुत रोती है एक बार फिर से Thio और Matthew वाइन पी रहे होते है पैरिस में revolution चल रही है जाना चाहिए थोड़ी देर में Isabella वहाँ आती है और इन दोनों को हाल में लेकर जाती है जब Isabella और थियों छोटे थे तो एक टेंड बनाते थे उसके अंदर ही सोते थे इन दोनों को वहाँ लेकर जाती है और यह तिनों अप सो जाते है सुबह हम देखते हैं कि मदर फादर आते हैं यह इन दिनों को स्टेंड में देखते है यहाँ क्या चल रहा होगा इसे उजूम कर लेते हैं फादर को बहुत ही बुरा लगता है यह किसी को भी नहीं उठाते है और चेक लिखकर वहाँ से चले जाते हैं दिन में बहुत ही लेट इजबेला उठती है, यह चेक वो देखती है, तब उसे समझ में आता है कि उसके मदर फादर यहाँ आ चुके है, अपने पेरेंस को वो फिर से फेस नहीं कर पाएगी, इसे बहुत ही गिल्टी मेसूस होता है, यह कूपाइप लेती है और पूरे घर क वो गैस करेगी, और इसे गैस में मर जाएगी, यहों डिसाइड करती है, यहों करना स्टार्ट भी करती है, पर नीचे स्ट्रीट पर रिवोलेशन चल रही है, इसका एक पत्थर आता है, और खेडगी को तोड़ देता है, मैथ्यो और थियो भी अब उट जाते हैं, नीचे इसे रोकने कोशिश करता है, पर रोक नहीं पाता, थियो के साथ इसाबेला भी आगे बढ़ती है, मैथ्यो इस सब में बाट नहीं ले सकता, तो वह आसे भाग जाता है, फुलिस फिर चार्च करते हैं, और सब लोग भागने लग जाते हैं, यही यह मूवी एंड हो जाती ह अब एंडिंग क्या हुई, इसके बारे में हम बात करते हैं, जो रिवल्यूशन इस मूवी में दिखाए गई है, यह सिर्फ क्यारेक्टर्स के बीच में जो कन्फिक्ट है, यह दिखा रही है, थियो और इसाबेला ट्विन ब्रदर और सिस्टर से, जब इनका जन्व हुआ था, तो एक दूसरे से जुड़े हुए थे, हमेशा इन में एक बड़ी अटेजमेंट थी, कभी एक दूसरे को अलग नहीं मानते थे, इसाबेला को कभी ना कभी डेट करना था, तो इसलिए वो मैथ्यू को डेट कर रही थी, तो इस चीज से ज़रा जेलस होने लग गया, क इसकी पैरेंस को अगर पता चल गया, तो हो सुसाइट कर लेगी, कि हमेशा उसके मन में था, मुवी के लास्ट में उसकी पैरेंट को पता चल गया, और हो सुसाइट कर रही थी, पर नीची रिवोलिशन चल रही थी, उसका पत्थर उपर आ गया, और इनकी जान उन्होंने बचा ली, यह जो revolution है, यह उनकी mind की state है, Theo और Isabella एक साथ रहे है, यह कभी भी society accept नहीं करगी, मैं थो हमेशा यही चीज उन्हें याद करा कर देता था, लास्ट में Theo और Isabella reward करकर उठते है, मूवियों में police की खिलावी reward हम देखते है, पर actual में society की खिलावी reward है, मैं थो इन की relationship नहीं थी, यह दोनों एक दूसरे को एक मानते थे, इसी वज़े से एक दूसरे के साथ रहना चाते थे, यही आज का वीडियो हम कतम करते है, अगर आप को वीडियो अच्छा लागा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा, मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहता करते हैं